स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से आमीन। पवित्र आत्मा मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके शब्द कर, आमीन। स्वर्ग पिता मैं यीशु के नाम से प्रार्थना करता हूँ, मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द पवित्र आत्मा का शब्द कर। और ये जो वीडियो आगे दूसरों को भेजते, वायरल करते, उनको हमेशा भेजने के लिए मदद दे, कृपा दे। और ये लोगों को कोविड बीमारी और ब्लैक फंगस बीमारी से बचा कर रख, हर एक बीमारी लोगों की टिक कर और सब कमाई लोगों का करके दे, आमीन। आज तारीख है 26 जून 2021। मैं मानता हूँ परमेश्वर का, जैसा कि जो लोगों ने प्रचार सुन लिए है वो सब लोग पवित्र बन गए और यीशु मसीह का कार्य कर रहे हैं, आमीन। माती 18 शब्द 1, उसी घड़ी चेले यीशु के पास आकर पूछने लगे कि स्वर्ग के राज्य में बड़ा कौन है? इस पर यीशु ने एक बालक को पास बुलाकर उनके बीच में खड़ा किया और कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं, यदि तुमने फिरों और बालकों के समान न बनो तो स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करने नहीं पाओगे। जो कोई अपने आप को इस बालक के समान छोटा करेगा वह स्वर्ग के राज्य में बड़ा होएगा। और जो कोई मेरे पास, जो कोई मेरे नाम से एक ऐसे बालक को ग्रहण करता है वह मुझे ग्रहण करता है। तो चेलों ने यीशु मसीह से पूछा, स्वर्ग के राज में बड़ा कौन है? स्वागत आपको और आपका परिवार को यीशु मसीह के नाम से यूट्यूब लाइव पर। God bless you all.
यीशु मसीह उत्तर को जवाब देने के लिए एक बच्चे को बुलाया और बोला कि तुम बदल लो, तुम्हारा जिंदगी बदल दे, तेरा सोच बदल दे। सोच बदलने से तेरा व्यवहार बदल जाता है, तेरा हरकतें, तेरा सब कुछ बुरा कामा बंद हो जाता है, बदल जाते हैं, अच्छाई को अपना लेता है। तुम बदल दो, तुम्हारी जिंदगी बदल दो, तुम्हारे घर वालों का हर एक का जिंदगी बदलना मांगता है। बालकों के समान ना बनो तो बदल कर तुम लोग एक बालक का जैसा बनना मांगता है, एक बच्चे का जैसी <clears throat> तेरी हर एक कैथोलिक की जिंदगी होना मांगता है। तो कैथोलिक का जिंदगी अब तक कैसा रही है, कैसी रही है? जो घर में कमाता है वो बोलता कि मैं सबसे बड़ा हूँ घर में, मैं कमाता हूँ, मैं पैसे लाता हूँ। अगर औरत कमाती है तो बोलती है मैं सबसे घर में बड़ी है, मैं कमाती है, मैं पैसा लाती है घर पे। तो हर एक को घर में बड़ा बनने का है। बच्चे का जैसा औरत को नहीं तो मर्द को बोले तो माँ बाप को बच्चे का जैसा, बच्चे का बराबर का जैसा बनने का नहीं है। माँ बाप को बच्चों को डर से रखने का है, बच्चों को उनके नीचे रखने का है माँ बाप को। ये तरीका होता है, ये दबाव डालने का तरीका अभी हर एक कैथोलिक का हो गया। बच्चों को हमेशा छोटे समझते हैं और कम बुद्धि वाला समझते हैं और नालायक पुकारते हैं। हर एक को एक से बढ़कर ऊपर चढ़ने का है।
ये आदत हो गया है हर एक कैथलिक की। लेकिन इधर यीशु मसीह क्या बोल रहा हमको कि बालकों के समान न बनो तो स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करने नहीं पाओगे पाओगे। तो स्वर्ग में प्रवेश कैसा हो जाता है? कब से स्वर्ग के पास जाने का हम लोग सोचते हैं? स्वर्ग में दाखिल कैसे हो जाएंगे हम लोग? ये जवाब, इसका उत्तर, ये जवाब का उत्तर यीशु मसीह ने इधर दिया हुआ है कि बालकों के समान न बनो। तो स्वर्ग में कौन बालक बालक जाएंगे? जो छोटे छोटे बालक मरते हैं घर में, डिलीवरी में, पेट में, और प्रीमेच्योर डिलीवरी जब भी होती है तभी बहुत जान मरते हैं, तो ये स्वर्ग में जाएंगे। ऐसा है इसका यीशु मसीह का ये बोलने का ऐसा है। जो एबॉर्शन किया है बच्चे वो स्वर्ग में जाएंगे, ये बात है यीशु मसीह का। और यीशु मसीह और कुछ बोल रहा है इधर समझाने के लिए, नालायक इंसान को समझाने के लिए यीशु मसीह इधर और कुछ बोल रहा है। यीशु मसीह बोलता बड़े लो, बड़े लोगों को कि बालकों के समान न बनो, क्योंकि शिष्य लोगों ने पूछा था बड़ा कौन है? तो जो तो जो इंसान बच्चे का जैसा हो जाएगा, बालकों के समान बनेगा, वही स्वर्ग में प्रवेश करेगा। स्वर्ग में एक इंसान को दाखिला हो जाएगा। दूसरा सब इंसान कहाँ गया? जो बड़े बड़े समझते थे, जो बड़े बड़े सोचकर मरे हैं, जो जो लोगों ने यीशु मसीह का जैसा सोच नहीं किया, जीवन बदला नहीं, यीशु मसीह का जीवन अपनाया नहीं, यीशु मसीह का जीवन जिया नहीं, वो लोग सब नरक में गए। कहाँ गए? नरक में गए। तो तुम्हारे घर में देख ले, आजू बाजू में देख ले, रिश्तेदारों में देख ले, जो भी कोई मरा वो बिल्कुल यीशु मसीह का जैसा था या नहीं था? तो कहाँ गया? कहाँ? वो नरक में गया। सीधी सीधी बात है। इसमें सोचने का किसी का टांग खींचने का, किसी को तकलीफ देने का, किसी से पूछने का, सवाल जवाब करने का जरूरत नहीं है। सीधी सीधी बात है, जो इंसान बिल्कुल यीशु मसीह का जैसा बना नहीं है वो सब लोग नरक में गए। तो यीशु मसीह का जैसा बनने का, कैसा बनने का? मार्क में जाओ, मार्क, अंग्रेजी में मार्क बोलते हैं, मार्क में जाओ, अध्याय सोलह ये शब्द पंद्रह है। ये यीशु मसीह ने बोला कि तुम ऐसा कार्य करो, ये कार्य हर एक इंसान का जिंदगी में होना मांगता है। तो जो भी कैथलिक ये कार्य करता नहीं है वो सब कैथलिक लोग किधर गए? नरक में गए। बराबर से सुन ले, ये सुनकर पलटी नहीं मारने का कि टियागो बोलता है वो सच नहीं है। जो टियागो बोलता है उसको बोलने दे, मेरा धर्म मैं करेगा। ऐसा पलटी मारेगा तो गया तू काम का, तेरा मौत अगले मिनट में भी हो सकती है। तो बच जाओ, बच के रहना नहीं, शैतान तेरे को छोड़ेगा नहीं। बच जाओ, मन बदल दो, बिल्कुल यीशु मसीह का जैसा बन जाओ। बोले तो बच्चे का जैसा यीशु मसीह बोलता है बन जाओ। हमारा जो घमंड है, जो दुश्मनी है, वो सब खत्म करो बोलता है यीशु मसीह। जो बदन का लालच है एक दूसरे का, वो बोलता है यीशु मसीह खत्म कर दे, बच्चे का जैसा बन जाओ। ये आदतें बच्चों को नहीं है, जो गंदी और खतरनाक जो आदतें हैं वो बच्चों का नहीं है, छोटा बच्चों का। जो पाँच सात साल का बच्चे होता है उनका आदत है ऐसा एक दूसरे को जिंदा मारने का नहीं है, एक दूसरे को दबा के ऊपर चढ़ने का नहीं है। तो इसका कहना है कि तुम लोग पवित्र कैथलिक बन जा। मैं बन गया तो नौ महीना हो गया अभी, अभी तुमको पाँच दस मिनट काफ़ी है ये डिस्क्रिप्शन में जाले वीडियो के बाद, और पवित्र कैथलिक बन जा। और तभी कि तुम लोग यीशु मसीह बोलता है कि स्वर्ग के राज में प्रवेश करेगा।
तो यीशु मसीह इधर हमको क्या बोल रहा है कि शब्द चार में, जो कोई अपने आप को इस बालक के सम्मान छोटा करेगा वह स्वर्ग के राज में बड़ा होगा। तो बड़ा किधर होएगा? स्वर्ग का राज में बड़ा होएगा बोले तो क्या है? स्वर्ग के राज में बड़ा होगा। ये चेले लोग जो पूछा है उसका दो जवाब होता है। एक जवाब तो सीधा सीधा है कि स्वर्ग के राज में बड़ा कौन होएगा, बोले तो किधर? मरने के बाद। हर एक इंसान का सोच में है कि स्वर्ग मरने के बाद ही मिलता है। लेकिन हर एक कैथलिक भी इतना नालायक बन गया, इतना गिरा गिर गया है हर भी कैथलिक, हर एक कैथलिक भी, जो परमेश्वर का जो प्रार्थना है, जो यीशु मसीह ने समझाया कि स्वर्ग का राज जो है इस दुनिया में भी आए, इस दुनिया में हो जाए, इस दुनिया में मेरे को भुगतना मिले स्वर्ग का राज। ये यीशु मसीह ने प्रार्थना सिखाया हम लोगों को, परमेश्वर पिता का प्रार्थना है। ये हम हजारों लाखों बार बोलते हैं कैथलिक जीवन में, लेकिन इसका अर्थ किसी को मालूम नहीं है। सिर्फ बोलते हैं स्वर्ग का राज मरने के बाद ही मिलता है, लेकिन ये प्रार्थना में हमको क्या लिखेला मिलता है कि स्वर्ग का राज इधर जिंदगी में पहला मिलना चाहिए। जैसा स्वर्ग में है वैसा ही स्वर्ग का राज दुनिया में हो जाए करके हम लोग प्रार्थना करते हैं स्वर्ग पिता को। तो हम लोग ये यीशु मसीह ने जो इधर बोला है कि स्वर्ग के राज में बड़ा होगा, कभी जब भी इस बालक के सम्मान छोटा करेगा वो इंसान। छोटा करने का बोले तो क्या, उम्र से कम जो इंसान है वो नहीं। छोटा बोले तो तेरा सोच बदलने का पहला लिखा है ऊपर शब्द तीन में लिखा लिखा हुआ है कि तुम तेरा सोच जीवन तेरा मार्ग तुम बदल दे, दिशा बदल दे। गलत ये पाप की दिशा है, ये बदन की लालच का दिशा है, ये बदल दे। इसको बोलते सम्मान छोटा करेगा बालों के जैसा। तो जब भी आप पूरा आपका जीवन शब्द पर जिएगा, शब्द बोले तो यीशु मसीह। यूहन्ना एक एक में मिलता है, यूहन्ना अध्याय एक शब्द एक के शब्द यीशु मसीह है। तो शब्द के द्वारा, शब्द के अनुसार शब्द पर जीने का है बोले तो मेरा जीवन बिल्कुल यीशु मसीह का जैसा होना मांगता। अगर मेरा जीवन यीशु मसीह का जैसा नहीं हुआ तो मैं स्वर्ग का राज में बड़ा नहीं होएगा, स्वर्ग का राज में प्रवेश नहीं करेगा। तो हमको स्वर्ग से कुछ भी लेना देना नहीं है। जो भी कैथोलिक, पवित्र कैथोलिक नहीं है, जो भी कैथोलिक यीशु मसीह का जैसा नहीं बनाए, वो कैथोलिक को स्वर्ग से कुछ लेना देना नहीं है। वो स्वर्ग का आशीर्वाद से बाहर है, वो शैतान का कब्जे में है। शैतान उसको कभी भी इस दुनिया से खत्म कर सकता है, उड़ा उड़ा सकता है। कोई भी, सिर्फ बड़ा लोगों को नहीं, कोई भी कोख में भी, माँ के कोख में भी ये करके, एबॉर्शन करके जिंदा मार सकता है। कौन? शैतान। डिलीवरी में मरते हैं, प्री मैच्योर मरते हैं, पेट में गिर जाते हैं। तो ये हर एक चीज ये जिंदगी में दखल देता है शैतान। क्यों? तुम लोगों ने ये शब्द बराबर से जिंदगी में अपनाया नहीं, जिंदगी ये शब्द के बराबर किया नहीं। ये शब्द जो हमको अभी बोला है, ये यीशु मसीह हमको जो बोला है, वो हमने अब तक किया नहीं। तो हमको अभी हर एक चीज छोड़ना पड़ेगा। और वो कैसा छूट जाएगी? जो बीमारी लगी है, डॉक्टर बोलता है इसका इलाज नहीं है, मरते दम तक तेरे को ये गोलियां खाना पड़ेगा, कोलेस्ट्रॉल का, हाई बीपी का, लो बीपी का, डायबिटिक का, खून पतला होने का, तो ये कहीं टैबलेटा है जो तुम जिंदगी भर बंद नहीं कर सकता, क्योंकि तुम्हारा बीमारी का इलाज नहीं है। तो ऐसा इंसान क्या करेगा? ये जो इंसान बीमारियां में जीता है वो पवित्र कैथलिक नहीं है, तो उसका भी हाल हर एक इंसान का जैसा हो जाएगा। जैसा पवित्र कैथलिक का जिंदगी है वो जिंदगी छोड़कर दूसरों का जैसा, हर एक इंसान का जैसा हर एक कैथलिक का भी जिंदगी हो जाएगी। जब तक कैथलिक पवित्र कैथलिक नहीं बनता, ये शब्द यीशु मसीह, शब्द बोले तो यीशु मसीह, यूहन्ना एक एक में जाके देख ले, बराबर से लिखेला हुआ है। तो यीशु मसीह तेरे को कुछ चंगाई, कुछ अच्छाई नहीं दे सकता। तो कैथलिक होकर भी यीशु मसीह तेरे को कुछ नहीं कर सकता। तेरे को कैथलिक होने के बाद भी यीशु मसीह से तेरे को कुछ मिलता नहीं। कैथलिक होने के बाद भी तेरे को प्रार्थना करेगा, यीशु मसीह से करेगा, पिता स्वर्ग पिता से करेगा, पवित्र आत्मा से करेगा, तो कुछ मिलता नहीं। ये हर एक कैथलिक को मालूम है। इसलिए कैथलिक लोग परमेश्वर को छोड़ के सांतों के पीछे भागे हैं, मारियम के पीछे भागे हैं, क्रूस के पीछे भागे हैं, क्योंकि ये लोगों को कुछ भी नहीं मिल सकता। ये सोच सोचने का भी तुम छोड़ दे कि तेरे को भगवान से मारियम लाके देगी, सांत लाके देगा, क्रूस लाके देगा, सब कुछ तुम भूल जा। ये झूठ है, ये असल झूठ है, सबसे बड़ा झूठ ये है। तुम लोग अगर ये लोगों का प्रार्थना रखते हैं तो तुम लोग गया काम का, जैसा तुम्हारा माँ बाप गया, तुम्हारा बच्चे मर गए, कोख में बच्चे मर गए, गिर जाते हैं हमेशा। ये सब कुछ यही होएगा और दूसरा कुछ हो नहीं होएगा नहीं। ये तो होना ही था, ये होएगा लाजिम, यही होएगा, इससे अच्छा कभी भी नहीं होएगा।
क्योंकि तुम लोग जो सत्य है, जो सच्चा मार्ग है, वो छोड़ के तुम लोग गलत मार्ग पे निकले हैं। जो शैतान ने तुम्हारे मन में डाला, तुम मारियम से प्रार्थना करे, तुम सांतों से प्रार्थना लगाओ, तुम क्रूस से प्रार्थना प्रार्थना रखो, ये गलत है। इधर से तुमको कुछ भी नहीं मिलेगा। ये तो तुम फौरन बंद करो। तुमको सिर्फ यीशु मसीह का जैसा कार्य करेगा तभी मिलेगा। ये जो प्रोटेस्टेंट है, बिलीवर है, इतना सारे चर्चा अभी इंडिया में भी लगी हुई है, उनका नाम भी हजारों हजारों चर्चा है, हर एक का नाम है। वो लोग क्या बोलते हैं, हम लोग यीशु मसीह से, हम लोग मरियम से प्रार्थना नहीं करते, हम लोग सांतों से प्रार्थना नहीं करते। तो ये क्या लोग, ये लोग खुश है, ये लोग सत्य मार्ग पे है, ये लोगों का प्रार्थना सुनाई देते हैं। भगवान परमेश्वर ये लोगों का प्रार्थना सुनता है। ये बोलते हैं हम सिर्फ यीशु मसीह से प्रार्थना करते, मरियम से नहीं करते, सांतों से नहीं करते, हम लोग सिर्फ यीशु मसीह से प्रार्थना रखते हैं। तो ये लोगों को कुछ मिलता है? नहीं मिलेगा, क्योंकि यीशु मसीह ने जो बोला है वो छोड़कर ये लोग निकले हुए हैं, तो इनको कभी भी कुछ भी नहीं मिलेगा। ये सिर्फ चर्चे में जाते हैं, जैसा हम लोग के कैथोलिक चर्चों में आते हैं, हर रविवार को आते हैं, वैसा वो लोग का भी रविवार को चर्च रहता है। बस सिर्फ फर्क इतना है कि ये लोग प्रार्थना मरियम से नहीं करते और सांतों से नहीं करते। दूसरा क्रूस से ये लोग करेगा, क्योंकि क्रूस पर तो यीशु मसीह चढ़ा हुआ है, तो मेरे को लगता है क्रूस से प्रार्थना करता हुआ ये लोग, वो मेरे को बराबर मालूम नहीं है, लेकिन सुनाई देता है कि मरियम से लोग चिढ़ते हैं, सांतों से लोग चिढ़ते हैं। तो ये जो ये जो एक मार्ग, जो एक दिशा जो हमको यीशु मसीह ने दिखाया है, वो छोड़कर ये लोग निकल पड़े।
तो मेरा बोलने का मतलब ये है कि जब तक तू कैथोलिक चर्च में रहकर तू पवित्र कैथोलिक नहीं बनता है, तू किधर भी भटक जाए, तेरे को कुछ अच्छाई आएगी नहीं, तू गलत मार्ग पे है। कैथोलिक छोड़कर, चर्च तू छोड़कर जाएगा तो तू गया काम का, पहला ही तेरा जो रास्ता है वो गलत रास्ता है। तो कैथोलिक चर्च का बाहर रह के तू कुछ भी करेगा कुछ फायदा नहीं है। तो कैथोलिक है उसको क्या फायदा ही नहीं है, क्योंकि कैथोलिक कैथोलिक चर्च में तो है, लेकिन यीशु मसीह का जैसा नहीं है। परमेश्वर को छोड़ के संत मरियम और क्रूस के पीछे पड़े हुए है। सब कैथोलिक देख ले, हर का घर में देख ले, मारियम का प्रार्थना लगता है शाम को। जो बीमार है, जो मुश्किल में पड़े है, वो क्रूस से प्रार्थना करने को जाते हैं। गोवा में आके देख ले, गोवा में जब तुम लोग आएंगे तभी कितना क्रूज है, लोग प्रार्थना को भागते हैं। दूसरा मेरे को गांव का मालूम नहीं है, इंडिया में एक और दूसरे गांव इतना सारे स्टेट है, वो स्टेटों का मेरे को मालूम नहीं है, क्रूज का प्रार्थना रखता है नहीं रखता मेरे को मालूम नहीं। लेकिन गोवा में तुम आएगा तो काफ़ी सारे क्रूज है, जाके देख ले। पणजी से मडगांव जाने के टाइम में एक मिलता है बाम्बोली करके, बाद में मायना में मिलता है। बाद में इतना आ, कोई भी कैथोलिक से पूछेगा ना गोवा में कि ये जो क्रूज है ना, जो प्रार्थना सुनता है, वो क्रूज कहाँ है बोलेगा तो कोई भी कैथोलिक तेरे को बोलेगा कि ये ये फलाना क्रूज गोवा में है, उधर जाके तो प्रार्थना कर ले, तेरा प्रार्थना परमेश्वर सुन लेगा। ये चाल, ये आदत हो गई है हमारा गोवा का कैथोलिक की। लेकिन पूरा कैथोलिक को देखेगा तो भी चाल यही है। शायद क्रूस से प्रार्थना नहीं करते होंगे, लेकिन मारियम से करते हैं और सांतों से करते हैं। ये पूरा दुनिया में है। मैं अभी इंग्लैंड में है, इधर लंदन में भी हर एक कैथोलिक चर्च में जाएगा तो सांतों का तो मूर्ति रखता ही है, गोवा में भी है। लेकिन इधर क्या, इधर लोगों के बीच में लगाया हुआ है। बड़ी मूर्ति, बड़ी एक मीटर की मूर्ति है, लोगों का बीच में लगाया हुआ है और उधर बत्ती जलाते हैं। कितना एक चर्च में, एक एक चर्च में छः छः मूर्तियां लगेली होती है, मारियम का भी पकड़ के। कोई चर्चों में कम है, जगह कम है तो कम है, नहीं तो इधर आदत है ऐसा है कि सांतों का मूर्ति, मारियम का मूर्ति ऐसा लगेला रहता है चर्च में बड़ी वाली, और उधर जाके तुम बत्ती जला के प्रार्थना करो। कौन? कैथलिक। तो ये आदत हर एक कैथलिक के जीवन में है। और यीशु मसीह क्या बोलता कि ये घटिया हरकत है, तुमको क्या करने का है? तुमको सिर्फ बालकों के समान बनने का है। प्रार्थना करने को बोला, बत्तियां जला के दूसरों से प्रार्थना करने को बोला? नहीं बोला ना। तो खाली फुकट काय को तुम ये लोचा करता है? ये गंदगी में काय को तुम फंसते हैं कैथलिक लोग? मैं भी कैथलिक है, मैंने छोड़ दिया तो मेरे को नौ महीना हो गया, लेकिन ये मारियम का प्रार्थना, सांतों का प्रार्थना छोड़ा तो तकरीबन छः महीना तो हो गया, मेरे को फिर भी मालूम नहीं था। पवित्र कैथलिक होने के बाद भी मेरे को बराबर से मालूम नहीं था. जब भी मैं प्रचार करना चालू किया ना, ये ये मेरे को नौ महीना हो गया, मैं नौ महीने से प्रचार कर रहा है. तो जैसा तू ये प्रचार करता है ना, ये तू खुद सीखता है. ऐसा नहीं है कि तू दूसरों को सिखाता है, नहीं, मेरे ये मुंह से जो बोलता है ना, वो पवित्र आत्मा है. तो जब भी पवित्र आत्मा बोलता है, मेरे कान में जाता है और ये मैं खुद सीखता है. इतना सारी चीजें मैं बोल रहा हूं एक दिन में, एक प्रचार में, वो मेरे को भी मालूम नहीं था. मैं जो जो प्रचार करता है तभी मैं खुद सीखता है, क्योंकि ये प्रचार मैं नहीं करता, ये प्रचार खुद यीशु मसीह करता है, खुद पवित्र आत्मा करता है. स्वर्ग पिता का कहने से यीशु मसीह ने यही बोला था कि मैं जो भी बोलता है, जो भी मैं करता हूं, मेरे को स्वर्ग पिता बोलता है.
इतना ये ये यीशु मसीह का काम है ना, इतना आसान है ना, बच्चों से भी, इतने छोटे से बच्चे से भी इतना आसान है। सब कुछ अपन आप हो जाता है। जैसा बच्चे को सब कुछ अपन अपने अपन सब कुछ चीज़ें मिलते हैं, सब कुछ माँ बाप करता है, टॉयलेट करेगा तो भी माँ बाप निकालता है, पेशाब करेगा तो भी माँ बाप निकालता है। तो ऐसा होता है एक पवित्र कैथोलिक का जीवन। कुछ करने का है जरूरत है ही, धक्का लेने का, टेंशन लेने का कुछ जरूरत है ही नहीं ना। इधर ही बंद करेंगे, कल इधर से आगे बढ़ेंगे। शुक्रिया यीशु मसीह, शुक्रिया पवित्र आत्मा, शुक्रिया स्वर्ग पिता। अभी प्रार्थना करेंगे। स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन। स्वर्ग पिता, मैं यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, ये जो इंसान यूट्यूब लाइव पर है उसको और उसका पूरा परिवार को, और ये जो प्रचार सुन रहा है उनको और उनका पूरा परिवार को आप कोविड बीमारी और ब्लैक फंगस बीमारी से बचा कर रख। हर एक बीमारी लोगों से, लोगों की टिक कर और सब कमाए लोगों का करके दे। जो बदन में हिस्से जो खराब है, चलता नहीं है, उनको बिल्कुल नया कर दे और वापस से चालू कर दे। और जो हिस्सा बदन में, बदन के अंदर, पेट में के अंदर, दिमाग के अंदर, हर एक हिस्सा जो नहीं है, बचपन से पैदा हुआ नहीं, नहीं तो डॉक्टरों ने काट के फेंक दिया ऑपरेशन में, वो वैसा जो हिस्सा है नहीं है, वो हिस्सा आप नया डाल दे आपका स्वर्गदूत का मदद से, और सब कमाए लोगों का करके दे। जो लोग धंधा करते हैं उनका धंधा बढ़ा, जो लोग पढ़ाई करते हैं उनको उनका दिमाग बढ़ा और बड़ा मार्क्स में लोगों को पास करवा दे। जो लोग नौकरी करते हैं उनका पगार बढ़ा, पोस्ट बढ़ा। जो लोग नई नौकरी ढूंढते हैं उनको बड़ी कंपनी में बड़ी पगार की नौकरी दे दे। और जो लोग घर में बैठे हुए हैं वो लोगों का कंपनियां वापस से चालू करके पगार बढ़ा के, पोस्ट बढ़ा के ये लोगों को नौकरी पर चढ़ा दे। ये सब चमत्कार देखने के बाद ये लोगों को पवित्र कैथोलिक बनने को भी, छोटे से छोटे बच्चे का जैसा बनने को भी आपका कृपा, आपका प्यार और पवित्र आत्मा का आधार ये लोगों को दे दिए। आमीन। अभी हम लोग शब्द बोलेंगे।
स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से आमीन। The Son of Man goes as it is written of him, but sorrow to that man by whom the Son of Man is betrayed. It would have been better for that man if he had not been born. Matthew 26 24. I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. Matthew 16 19. Like Jesus, let your light shine before others, so that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven. Matthew 5 16. Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of lights, who never changes. James 1:17 Wealth that comes by evil will decrease, and that gathers by righteousness will increase. The righteous is merciful and lends. Proverbs 13:11. Jesus answered Nicodemus, Truly, truly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. John 3:5. If you continue in my word, you are truly my disciples. Then you will know the truth, and the truth will set you free. John 8 31 32. If you abide in me and my words in you, ask whatever you wish and it will be done for you. John 15 7. By God's grace I am made powerful.